हे सूपार में वेलकम बेक टू सूपर टूपर हिंदी हूस पोकेमोन इस बेस्ट सीरीज में बहुत से लोगों ने कमेंट किया कि उन्हें एश पिकाचू व्सेस रिची पिकाचू में वीडियो चाहिए वेल तो काईस आज की वीडियो होने वाली है वूस पिकाचू इस बेस्ट एश और रिची हमेशे की तरह पोकेमोन को उनकी स्ट्रेंथ एबिलिटी एक्स्पिरियंस एंड मूव सेट पर कंपेर करेंगे और देखेंगे कि इन पोकेमोन मेंसे कौन सा पोकेमोन बेटर है लेकि सबसे पहले रिची के स्पार्की की बात करते हैं स्पार्की रिची की पिकाचू का निकनेम है और उसका मेन पोकेमोन है जैसे एश का पिकाचू है स्पार्की का सबसे पहले पीरेंस हुआ था अफ्रेंड इंडीड में जहां वो एश की पिकाचू का पार्टर बनता है अग लेकिन उस टाइम एश की बाद चार रिजाट नहीं सुनता और आटोमेटिकली रिची उस मैच को जीत जाता है। लेकिन नेक्स्ट दी जब सपार्की फाइट आयए वी सौर्स से होती है तब सपार्की मैच को हल जाता है और रिची इंडिगो लिक से बाहर हो चाता है उसके बाद हमें उसका जोटो रिजन में अपेरिंस देखने को मिलता है जहां वो एश रूज के फ्रेंड के साथ मिलकर लूगिया उसके बच्चे को rescue करने में help करता है team rocket से और वो हमें advanced generation series में भी दिख चुका है जहां वो Professor Oak को kidnap होने पर rescue करता है team rocket से and the search for the legend में वो silver के साथ mortis को भी rescue करता है team rocket से अब बात करते हैं Ash के Pikachu के बारे में वैसे तो मुझे बताने के जरूरत ही नहीं है Pikachu के बारे में लेकिन फिर भी मैं short में बता देता हूँ Pikachu Ash का starter Pokemon होता है जो starting में Ash को बिजली के जटके देता रहता है लेकिन जब Spearow का attack होता है उसके बाद से Ash औ Pikachu तरेक्षर अच्छे होने लगते हैं वो साथ मिलकर बहुत से adventures करते हैं tough opponents को defeat करते हैं जिसमें के legendary Pokemon Regis and mega evolution Pokemon Lucario भी शामिल है अब तक Pikachu Ash के साथ मिलकर Kanto, Johto, Poincino, Univo, Carlos and Alola Reason ट्रैवल कर चुगा है और इतने सारी रिजन ट्रैवल कर के कि उसने अपने से tough opponents को defeat किया है बहुत सार experience गें किया है और बहुत से moves को learn भी किया है और Ash को gym badges दिलवाई है Pokemon League में participate करने के लिए New Reason में आते ही उसकी powers reset हो जाती है Pikachu Ash का चट्डी बड़ी है जिसे Ash अपने आप से बिलकुल भी अलग नहीं कर सकता Pikachu ने impossible चीजों को भी possible करके दिखाया है और बीना evolve हुए भी उसने अपनी से strong opponents को defeat किया है जिसमें से एक legendary Pokemon Latios है Pikachu नो उसके साथ tie किया था Pikachu एक well-known Pokemon है जिसे हर कोई जानता है और ऐसे हम Pokemon anime में देख भी चुके हैं Ash और Pikachu का bond इतना strong है कि हमें ऐसा strong bond PC और Pokemon और उसके trailer की भी इस देखने को नहीं मिला है अलोगल रिजन में Pikachu Z-moods को reuse कर सकता है जो की बहुत ही strong move है वेल तो सबसे पहले point strength and ability की बात करते है Ash की Pikachu की बात करें तो जब भी वो new reason में travel करता है उसकी powers reset हो जाती है लेकिन फिर भी वो हर Pokemon की season में ये प्रूव करता है कि वो छोटा भले ही है लेकिन वो धुमा के जोरदार करता है उसने legendary Pokemon रजैस को defeat किया है Mega Manusid Pokemon लुकारियों को हराया है और legendary Pokemon Latias के साथ अपना match tie भी किया है कितनी बार type disadvantage होती हो भी उसने battles में जीत हासिल की है हारते हारते भी Pokemon battles को जीता है चाहे हो battles Pokemon leak की हो या gym leader की या फिर tag battle उसने कभी भी हार नहीं मानी है और अब तो वैसे भी Pikachu Z-move को यूज कर सकता है जिसमें कि वो steel type और electric type move भी यूज कर सकता है Z-move के और वहीं अकरम Richie के स्पार्की की बात करें तो उसकी power को खुल के नहीं दिखाया गया है एक बात और ये है कि Richie और उसके स्पार्की का appearance कम दिखाया गया है कि वो किसी भी Pikachu को easily defeat कर सकता है चाहे वो Richie का Pikachu क्यों ना हो तो मेरे ख्याल से standard ability का point जाता है Ash के Pikachu के पास वेल्ट अब second point moveset की बात करें तो Ash के Pikachu को आते है थंडर शॉप, थंडर बोल्ड, एजिलिटी, क्विक अटेक, थंडर, डबल एच, टैकल, लियर, आयन टेल, गोल्ड टैकल, इलेक्ट्र बॉल्ड और इलेक्ट्र वैब और वहीं पर Richie के स्पार्की को आते है तो moveset का point जाता है Ash के Pikachu के पास अब last point experience की बात करें तो ये बात तो हम सब लोग ही जानते है कि Ash अब तक 7 reason में travel कर चुका है और उसके साथ Pikachu ने भी 7 reason में travel किया है और इदनी reason घूम घूम के उसने बहुत सार experience गेन किया है वो नए-ने Pokemon से मिला है उसने नए-ने Pokemon से battle की है Gym Leaders को हराया है Pokemon League में participate किया है और कुछ ऐसी battles भी fight करी है जिसमें उसका जीतना लगभग impossible तालिक लेकिन फिर भी उसने अपनी experience की help से उन battles को भी जीता है और नए-ने move sets को learn भी किया है लेकिन वहीं अगर Richie के Sparky के बात करें तो वह अब तक Kanto जोटो में घूमा है और बाकी का हमें बता ही नहीं किया है कि वह और कहां-कहां पर घूमा है उसने कितना experience गेन किया है तो सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए experience का point जाता है Ash के Pikachu के पास और इसी तरह Ash के Pikachu के पास 3 point होते है और आज की वीडियो का winner होता है Ash का Pikachu वेल तो guys ये थी मेरी आज की वीडियो और आप लोग बिल्कुल भी चिंता मत करो आप लोग जो भी comment करते हो comparison वीडियो के लिए मैं हर एक topic भी वीडियो बनाने वाला हूँ लेकिन उसके लिए मेरे को time लगेगा क्योंकि मैं धीर देने ही सभी topics पर वीडियो बनाऊंगा और आप लोग ने अभी तक Who's Charizard, Electrowire, Totara, Blazigan and Infinite वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप लोग वो वीडियो भी देख सकते हो उन सभी का link आपको description में मिल जाएगा या आपको प्लेलिस्ट में जाके Who's Pokemon is best series को देख सकते हो वहाँ पर आपको मेरी सारे वीडियो मिल जाएगी इस topic से related तो guys, thank you for watching वीडियो अच्छे लेगी हो तो वीडियो को like और comment करना बिल्कूल मत भूला आज का like target है 1000 like और चैलो पहली बार आए हो तो subscribe कि वागर कही मत जाना ऐसे ही वीडियो देखने के लिए जो guys, मिलतों में आप से लिए वीडियो में Till then, Bye